नमस्कार, राधे राधे सभी कृष्ण लवर्स को। Avisha's में आपका स्वागत है। और Avisha's के सभी वीडियोस को देखने के लिए कानून से रिलेटेड सभी वीडियो को देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए Avisha's और बेल बटन दबाना ना भूलें।
आज हम बनाएँगे Chilli patato तो उसके लिए मैंने लंबे लंबे आलू काट लिए हैं। कढ़ाई में तेल गरम कर लिया है, यानी रिफाइंड आप जो भी ऑयल यूज़ करते हो मैंने इसमें कॉर्नफ्लावर डाला है। विकी फील्ड का आप कोई भी कॉर्नफ्लावर ले सकते हो। तो कॉर्नफ्लावर डालने के बाद में और थोड़ा सा मैं कलर डाल रही हूँ ताकि बिल्कुल मार्केट जैसा टच आए, रेस्टोरेंट जैसा टच आए। तो फिर मैं इसको आ, मैंने पानी नहीं डाला है, थोड़े से पानी के छींटे लगा के इनको ऐसे ही मिक्स कर लूँगी ताकि ये जो है अच्छे से इस पर लग जाए। इसके बाद आप कलर देख सकते हैं, इसका कलर बिल्कुल मार्केट टच जैसा आ गया। अब हम इन्हें फ्राई कर लेंगे। ये थोड़े से ज़्यादा हैं तो दो बार में फ्राई करूँगी और अच्छे से क्रिस्पी से फ्राई कर लीजिए। देख लीजिए तेल भी गर्म हो चुका है, तो मैं अच्छे से तेल गर्म होने के बाद में इसको डाल करके तल देती हूँ। दोनों घने मैंने उतार लिए हैं धीरे धीरे करके। ये पहला है और आप देख रहे हैं मैं किस तरीके से डाल रही हूँ। आपको बिल्कुल भिड़ा के नहीं डालना है ताकि चिपक ना जाए। इस तरीके से डालना है कि ताकि अलग-अलग ही रहें और क्रिस्पी क्रिस्पी हो जाएंगे कॉर्नफ्लावर की वजह से। इसके बाद आ, इसको टेस्टी बनाने के लिए जो मैंने सॉस इससे पिछले वीडियो में सिखाया था वो आप ज़रूर यूज़ करें। आप देख लीजिए ये क्रिस्पी हो रहे हैं धीरे धीरे। अब उनको होने के बाद मैंने फिर से कढ़ाई में थोड़ा सा तेल लेकर के और जिंजर गार्लिक यानी अदरक लहसुन जो मैंने बारीक कसा हुआ था वो मैंने डाला है, क्योंकि चाइनीज़ में इससे ही टच आता है, वरना चाइनीज़ का फ्लेवर अच्छे से नहीं आ पाता है। मैं इसको फ्राई कर रही हूँ। लाइट गोल्डन ब्राउन होते ही मैं खिले खिले से जो मैंने प्याज कट करके रखे हुए थे वो मैं प्याज डाल दूँगी। सॉरी, मैं प्याज मसाले वगैरह के वीडियोस नहीं वीडियो में नहीं दिखा पाई हूँ जल्दी के चक्कर में। तो आप इस तरीके से बड़े बड़े मोटे मोटे से प्याज निकाल लें। इनको बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, सिर्फ एक से दो मिनट पकाना है। बहुत ज़्यादा पकाएंगे तो हलवा जैसा हो जाएगा गोटा गोटा। फिर मैंने कैप्सिकम डाला है, इसको भी हमें खिला खिला फ्राई करना है। आप चाहें तो और भी जैसे कैरेट वगैरह, पत्ता गोभी वगैरह आप और भी डाल सकते हैं। थोड़ी सी मैं हरी मिर्ची काट करके डाल दूँगी एक इसमें। आप अपने फ्लेवर के अकॉर्डिंग मिर्ची नमक कर सकते हैं। मैं थोड़ा सा लाइट मसाले का बना रही हूँ क्योंकि मेरी बेबी के लिए बन रहा है ये, क्योंकि उसको बहुत टेस्टी लगता है, तो उसी के लिए मैं कम आ, मिर्ची के साथ बनाने वाली हूँ। तो मैं इन्हें अच्छे से देख लीजिए, एकदम घुटे भी ना और एकदम कच्चा कच्चा टच भी ना रहे। थोड़ा सा दो मिनट के लिए भून रही हूँ। फिर इसके बाद में मैं पटैटो डालने वाली हूँ इसमें, जो हमने फ्राइज़ बनाए हैं, है ना, तो फ्राइज़ को हमने डालना है इसके बाद में। तो अच्छे से मैंने इसको चला लिया है। आप देख रहे हैं प्याज हल्की गोल्डन हो, होती जा टच आ रहा है इसमें गोल्डन आप देख रहे हैं। तो इसके बाद मैं डालने वाली हूँ फ्राइज़, जैसे कि मैंने कहा था। फ्राइज़ डालने के बाद में आप मसाला वगैरह डाल सकते हैं, लाइक नमक, मिर्ची, अजीनोमोटो, चिली फ्लेक्स डाले हैं मैंने थोड़े से। आ, थोड़ा सा ऐसे क्रंची क्रंची सा ऐसे चिली फ्लेक्स आने चाहिए मुँह में, तो मैंने ये सब डाला है। इसके बाद में मैं जो मैंने सॉस बनाई थी शेज़वान, मैं वो सॉस डाल रही हूँ, जिससे कि इसमें मेन टच आता है मार्केट वाला। तो आप इस तरीके से सॉस डालिए। फिर इसके ऊपर आपको तो मैंने ये शेज़वान सॉस डाल दी है। इसके बाद में मैं सोया सॉस, विनेगर वगैरह डालने वाली हूँ। ये मैंने विनेगर डाल दिया है और सोया सॉस डाली है, क्योंकि जिंजर गार्लिक विनेगर और सोया सॉस और अजीनोमोटो वगैरह जो होते हैं वो मेन इंग्रेडिएंट्स होते हैं कुछ भी चाइनीज़ बनाने के लिए, चाहे आप मंचूरियन बनाएं, चाहे कुछ भी। आप आप देख रहे हैं कितना अच्छे से खिला खिला बन रहा है बन रहा है। इसके बाद हम इसको अच्छे से तेज़ गैस पर पकाएंगे और मैंने थोड़ा सा कॉर्नफ्लावर घोल करके दो से तीन चम्मच इसमें डाला है ताकि ये थोड़ा सा इसमें ग्रेवी सा आ जाए, हल्का सा मसाला अच्छे से लिपट जाए इसे। तो आप देख रहे हैं मैं इसको तेज़ गैस पर भून लूँगी अच्छे से। दो मिनट आपको तेज़ गैस पर चलाते रहना है। उसके बाद में आप देखेंगे बहुत ही टेस्टी बन करके आएगा। बाद में आप बनाने के बाद इसको पनीर से गार्निश कर सकते हैं। आप चाहें तो चाय के साथ खाइए, चाहे आप किसी के भी साथ खाइए। तो मैं इसको पका रही हूँ तेज़ गैस पर। इस तरीके से चलाना है आपको कि ये कट ना जाए, साइड से लेकर के चलाना है आपने। तो अब आप देख सकते हैं आ, मेरा Chilli patato तैयार है। आप चाहें तो हनी और इसमें तिल डाल सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए।